अब आ रहे हैं दोस्तों हम लोग आज का सेशन, जो कि हर रोज की तरह हम लोग आपके बीच में शेयरिंग करते हैं आकर, कि अगर आप लोगों से मिलते हैं, जब आप लोगों से बातचीत करते हैं तो आपका टारगेट होता है कि अपॉर्चुनिटी उनको दी जाए। ये डिपेंड करता है दोस्तों, जब आप इस अपॉर्चुनिटी को लोगों को बताते हैं उस टाइम आपका माइंडसेट क्या होता है। दो तरीके के माइंडसेट होते हैं। एक माइंडसेट ये होता है कि आप जब लोगों से मिलते हो तो दो तरीके के माइंडसेट होते हैं। एक माइंडसेट ये होता है दोस्तों कि आप जिसके पास जाते हो आपको लगता है कि मैं इसके पास पैसे लेने गया हूँ, इस ये पैसे निकालेगा फिर मेरे को थोड़ा सा कमीशन मिलेगा, राइट। ये कौन सी सोच है आपकी? खुद के लिए, अपने लिए। आप अपने लिए सोच रहे हैं। आपकी सोच में वो चीज नहीं है जिसके लिए टियांस बनी है। आपकी सोच होनी चाहिए, आप जब जा रहे हैं किसी के पास में, अब आपसे मैं पूछता हूं, अगर किसी इंसान ने मुझे टियांस अपॉर्चुनिटी दी और मैंने यहां से अपनी लाइफ को चेंज किया, तो उस इंसान ने मेरे साथ अच्छा किया या गलत किया? ऑब्वियसली अच्छा किया उस आदमी ने, राइट। तो ये बताएं, मैंने उस आदमी को, मैंने इस बिजनेस को पंद्रह हजार रुपए से शुरू किया था। जैसे यहाँ ऑप्शन है ना ब्रॉन्ज कार्ड, तेरह हजार, साढ़े तेरह हजार, मतलब मैंने लगभग पंद्रह हजार का सामान परचेज किया था फर्स्ट टाइम में, आप समझ सकते हैं। लेकिन इस बिजनेस से पिछले उन्नीस साल में कईयों करोड़ रुपए इस बिजनेस ने मुझे दिए। आप सोचिए, सिर्फ पंद्रह हजार रुपये, और जब मैंने उस आदमी को पंद्रह हजार दिए होंगे तो मुश्किल से दो तीन हजार रुपये कंपनी ने उसको दिए थे। आप ये बताएं, जिसने मुझे जोड़ा उसने दो तीन हजार रुपये में कुछ होता है? नहीं। तो वो पंद्रह हजार तो उनकी जेब में नहीं गए, तो उनका कुछ नहीं हुआ, लेकिन उन्होंने ये अपॉर्चुनिटी मुझे दी। अगर मैंने ये सोचा होता यार इसका फायदा कितना होगा, मैं नहीं करूंगा क्योंकि इसको फायदा होने वाला है, उसके दो तीन हजार रुपये ना फायदा हो इस चक्कर में अगर मैंने काम नहीं किया होता तो आज मैं भी धक्के खा रहा होता फरीदाबाद में, दिल्ली में। लेकिन मेरे मन में आई नहीं, मैंने बोला thank you sir, thank you, gratitude feeling, भगवान थैंक यू, मौका मिल गया जिंदगी में कुछ करने का। तो आप जब किसी के पास जाते हो, आप देने जा रहे हो, और जब आप देने जाने का एटीट्यूड होता है आपका, तो आपको बड़ा प्राउड फील होता है, बड़ा अच्छा लगता है कि आप कुछ देने जा रहे हो लोगों को आज।
ईश्वर की कृपा होनी चाहिए बस उसके ऊपर। अगर अदरवाइज हम तो हैं ही हैं, हम तो जा इसलिए रहे हैं क्यों? क्योंकि हमें भी पता नहीं है कैसे जा रहे जा रहे हैं हम। हो सकता है हमारे ऊपर भी कोई ऐसी कृपा बनी है या ऐसा कोई आदेश आया है ऊपर वाले का कि बेटा जाओ, लेकिन अब उतनी ही कृपा उस आदमी के ऊपर भी है कि नहीं है, गॉड नोस, राइट। बट आप गए, आपने बताने की कोशिश की, मौका जिससे उसकी जिंदगी बदल सकती है। तो आप दे रहे हैं या ले रहे हैं? आप दे रहे हैं, आप गिवर हैं, आप देने वाले हो, आप लेने वाले नहीं है। लेने वाला अगर आपको मिलेंगे तो कितने मिलेंगे, लेकिन अगर उसकी जिंदगी बदल गई कैसा रहेगा? तो ये आपका एटीट्यूड जब आप इस अपॉर्चुनिटी को लेकर पब्लिक में जाते हो, लोगों के बीच में जाते हैं, चाहे दोस्त है, रिश्तेदार है, जान पहचान, अजनबी, कोई भी हो सकता है इस दुनिया में, कोई भी टकराता है जिस टाइम में, उस टाइम में अगर आपका थॉट प्रोसेस ये काम कर रहा है, आप देने जा रहे हैं अपॉर्चुनिटी, तो आपको ये नहीं रहेगा यार ये मना कर देगा तो। अब सपोज करो आपने बहुत शानदार मिठाई का एक डब्बा खरीदा मार्केट से और आप किसी अपनी, मान लो अपनी बहन को देने गए, लेकिन बहन ने बोला मैं तो लूंगी नहीं मिठाई तेरी, मैं तुमसे नाराज हूं, कुछ भी हूं, मुझे नहीं चाहिए मिठाई का डब्बा। तो आप क्या करोगे? आप मिठाई का डब्बा कचरे में फेंक दोगे या आप अपने घर ले आओगे? या हो सकता है दूसरी बहन को दे दो जाके, या हो सकता है अपने भाई को दे दो या रिश्तेदार, कुछ तो करोगे ना आप। कहने का मतलब कोई मिठाई देने, अच्छी चीज है आपके पास में, और देने जा रहे हो, सामने वाला मना कर रहा है तो वो चीज खराब हो गई? नहीं हुई खराब, वो तो अच्छी है। अब उसने नहीं खाई, लेकिन आपने किसी और को दिया, उसने खा ली। अगर खराब होती तो वो नहीं खाता ना। जब करोड़ों लोग, लाखों लोग इस काम को कर रहे हैं, अगर ये काम खराब होता, ये काम गलत होता, ये कोई बेईमानी का, धोखे का, ठगी का, चीटिंग का काम होता, तो क्या दुनिया काम करती? क्या भारत की सरकार, भारत की गवर्नमेंट, पूरी दुनिया के 190 देशों की गवर्नमेंट क्या उसको अलाउ करती? आप समझ रहे हैं बात को? कहने का मतलब ये है कि हमें अपनी अपॉर्चुनिटी को लेकर प्राउड फील होगा, तो जब हम निकलेंगे और फिर हमारे सामने अगर ऑब्जेक्शन भी आती है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि उसको हैंडल करना आपने सीख लिया होगा। यहाँ इसलिए मैं कहता हूं कि जब मैं शुरुआत के दौर में अपनी टीम को ये कहा करता था, जैसे मैं, देखिए मेहनत करने का अगर आपका जज्बा है, आपको कामयाब होना है, आगे बढ़ना है, आपको पता है जिंदगी में कुछ करके दिखाना है, तो आप बहाने नहीं बनाते हैं, आप काम करने के रास्ते ढूंढते हैं। जब मैं लोगों को दिखाता था, बताता था, by the grace of God मैंने बहुत जल्दी पिकअप कर लिया, मुझे जल्दी समझ आ गया डेमो कैसे देना है, प्लान कैसे करना है और लोगों से मिलने जाना है, तो जहां मर्जी जाना पड़े मैं कभी मना नहीं करता था। मुझे पता था ज्यादा से ज्यादा लोगों से मिलूंगा तो जल्दी काम हो जाएगा, तो जल्दी काम करना है तो ज्यादा से ज्यादा लोगों से जल्दी जल्दी मिलना है। तो मैंने क्या किया, मैंने जाया, मैं गया लोगों के बीच में, लोगों मेरे साथ जुड़े, जुड़ने के बाद में मैंने क्या किया दोस्तों उनके साथ, मेरे को बात समझ आ गई, ये आदमी काम करने के लिए तैयार है और ये आदमी लोगों को मिलाने के लिए भी तैयार है, लेकिन एक समस्या है इसके साथ में कि ये समझा नहीं सकता है, समझाने में दिक्कत है, ये समझा नहीं पा रहा है। और मैंने अगर इसको छोड़ दिया ना, अब नए किसी अनाड़ी को आप किसी खिलाड़ी के आगे बिठा दो, है ना, सपोज का कुश्ती हो रही है, अनाड़ी है आप और सामने वाला पहलवान है, वो तो मारेगा ही मारेगा। तो आपकी समझदारी क्या है कि भैया ऐसे पहलवान के आगे मत मरवा देना ऐसे आदमी को, बेचारे को, राइट। तो मुझे बात समझ आ गई कि अगर मैं इन लोगों को बोलूंगा तुम खुद ही प्लान करो, डेमो करो, खुद ही खुद करो, तो हो सकता है, हो सकता है कि धोबी पट पड़ जाए, है ना। लड़ना तो दूर है, झटके में आउट। धोबी पट मारने में आपको पता सुना होगा आपने पहलवानी में, कुश्ती में एक सेकंड में पता नहीं चलता है, जितनी देर में तो समझ आती है उतनी देर में पीठ लगी मिलती है लोगों की, इसको बोलते हैं धोबी पट, राइट। तो कहने का मतलब यह है कि अगर गया कोई आदमी समझाने और पता चला समझ के आ गया, नेगेटिव हो के आ गया, राइट, बाउंसिंग लग गई इसको, लोग पता नहीं क्या क्या बोलते हैं, नया आदमी होता है उसको पता नहीं होता, वो सोचता अच्छा ऐसा भी है क्या, क्योंकि उसने ट्रेन नहीं, ट्रेनिंग नहीं ली, उसने अभी समझा नहीं काम धंधे को, और हमने उसको भेज दिया लड़ने के लिए युद्ध के मैदान में। बेचारे को भी लड़ना आता नहीं है, हथियार, हथियार चलाने आते नहीं है, तो मरेगा ही मरेगा, है ना, कसूर उसका थोड़ी है। तो मैं लोगों को पास जाता था, मैं लोगों को एक मंत्र बोलता था, आप देख रहे हैं मुझे स्क्रीन पे, क्या बोलता था मैं, यूं मैं बोलता था चुप रहना है, चुप। मतलब मैंने बोला भाई आप, जैसे लोग बोलते हैं ना कि हम तो जुड़ जाएंगे लेकिन हमारे आगे नहीं जुड़े तो आता ना एक क्वेश्चन, चलो हम तो आपके कहने से जुड़ जाएंगे। मैं आपको बताना चाहूंगा ये जो टॉपिक है ना, इस टॉपिक में अगर मेरे को आप एक महीने का टाइम दें तो मैं हर रोज एक महीने तक मैं इतनी बातें बता सकता हूँ, क्योंकि पिछले 20 साल में मैंने झक तो मारी नहीं है। आप समझ सकते ना कि कुछ लोगों को हल्के में ले लेते हैं ना कि भाई साहब यार ऐसी बातें मारनी तो आसान है भाई साहब। नहीं भाई साहब, बातें मारनी भी मुश्किल है, बातें होनी चाहिए मारने के लिए, है कि नहीं। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि इतना सॉलिड टॉपिक है ये कि अगर 30 दिन भी इसके ऊपर आप बात करोगे तो आपको ये लगेगा सर अभी तो और बताओ, राइट। हम तो जुड़ जाएंगे, हमारे नीचे लोग नहीं जुड़े तो। तो मैं उनसे पूछता था बहुत अच्छी बात है, आप जुड़ने के लिए तैयार हैं? कहते हैं हाँ। मैं कहा क्यों? कहते हमें अच्छा लगा, हमें बढ़िया लगा, इसलिए जुड़ने के लिए तैयार हैं।
मैंने बोला जो चीज आपको अच्छी लगी तो आपको क्या लगता है जब हम लोगों को बताएंगे, आपके लोगों को, आपके जान पहचान वालों को, तो जो चीज अच्छी है तो उनको अच्छी लगेगी या बुरी लगेगी? नहीं लगनी तो अच्छी चाहिए उनको। तो जब कोई चीज अच्छी है तो आपको तभी अच्छी लगी है, जब हम लोगों को बताएंगे तो उनको भी अच्छी लगेगी, तो लोग तो जुड़ेंगे। लेकिन अभी आपको इसका ज्ञान ज्यादा है नहीं और आपने उन लोगों को बताना भी है ये काम। अगर आप बिना जाने बिना समझे इस काम को बताने चले गए और आपने उसको प्रॉपरली हैंडल नहीं किया तो वो आदमी तो आपका खराब हो जाएगा। भाई कल को हमने उनके पास जाना है ना। और कुछ लोग गलती ऐसी कर लेते हैं, जुड़े नहीं होते, जुड़ने से पहले पता कर लेते हैं चार आदमी से, कोई तैयार होता है तो मैं जुड़ जाऊंगा। शाणे बनते हैं ना अपने को, शाना आदमी, शाणापंथी दिखाते हैं ना, फिर ऐसे शाणापंथी वाले लोग मर जाते हैं पैदा होने से पहले। कैसे कि वो क्या करते हैं, पहले पता करते हैं, हाँ तू जुड़ेगा, ऐसा ऐसा काम है, मैं करना चाह रहा हूँ, मैं करूँ कि ना करूँ, तू जुड़ता है तो मैं जुड़ जाऊंगा। अरे जिसने कल आपके साथ जुड़ना था, जुड़ने से पहले आपने ये काम खराब कर दिया अपना, क्यों पता ही नहीं है बताना क्या था, कोई पागल है? आप ये बताएं, कोई आदमी वैसे बता दे, आप पैसे फेंक देते हो, आप किसी को सौ रुपए दे देते हो ऐसी फालतू में, हजार रुपए ऐसे दे देते हो, तो दस पंद्रह बीस हजार पचास हजार रुपए कौन देगा किसी को? पागल थोड़ी है, है ना? तो कहने का मतलब ये हो गया कि मतलब श्याणापंथी दिखा दी बेमतलब में। पूरी जिंदगी ऐसी चल रही है क्योंकि हम बेमतलब में होशियार सिंह बने हुए हैं और होशियार सिंह बन के हम मर रहे हैं। हमें दूसरों पर भरोसा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि खुद पे भरोसा नहीं है। ऐसे लोग करते हैं, मैं छोड़ो उनकी बातें। अब मैं आ रहा हूं अपने टॉपिक पे वापस दोबारा कि अब आपने क्या किया। ऐसे आदमी को जब बताया आपने, वो बोलता है कि ठीक है जी, हम मैं जुड़ जाऊंगा। अब यहाँ समस्या यही है, आदमी ने दस बीस हजार रुपए लगाए, दस बीस पचास हजार रुपए, तो उसको ये लगता है कि मतलब दस बीस पचास हजार रुपए से उसके दस बीस लाख रुपया, दस बीस करोड़ रुपए बन जाए, है ना, कोई ज्यादा करना भी ना पड़े, बन जाए और मेरा काम अपने आप ही चल जाए, मतलब या फिर जल्दी जल्दी पैसा आना चाहिए। अरे ये बताएं, जिस कॉलेज में, जिस स्कूल में आपने जिंदगी के बीस साल गुजारे होंगे, कम से कम छह साल से लेकर, अ, मैं बात पहली क्लास से लेकर हम ग्रेजुएशन की बात करें तो पंद्रह साल तो लगते ही हैं। मिनिमम प्लस टू कर लिए तो बारह साल, किसने मैट्रिक तक पढ़ाई की होगी तो भी दस साल। अरे दस पंद्रह साल हमने जहां लगाए और वहां से जब निकलते हैं बाहर तो रेट लगते हैं मजदूरों वाले, पढ़े लिखे वाले रेट नहीं लगते हैं, है ना। क्यों? जब इतने साल पढ़ाई लिखाई स्टडी करने के बाद भी हमारी ये स्थिति है और इस काम में, उस काम में आपने लाखों रुपए लगा भी दिए हैं। आज आप बच्चों को पढ़ाने जाओ स्कूल में, जब तक वो दसवीं बारहवीं पंद्रहवीं करता है, कईयों लाख रुपए उसके ऊपर लग चुके होते हैं।
अब ये बताएं, और कई लाख रुपए लगाने वाले बच्चे भी जब बाहर निकलते हैं तो उनकी स्थिति ऐसी रहती है कि अब क्या करें। तो जब हम लोग लाखों रुपए माल लगाते हैं और बड़ा सब्र रखा होता है, यहाँ पे दस बीस पचास हजार रुपए से शुरुआत की हमने और फिर हमें बड़ी जल्दी लगी होती है। इसलिए ये ट्रेनिंग का हिस्सा बनता है कि मैंने क्या बोला, मैंने अपने लोगों को, आप अपने हिसाब से समझिएगा, मैं अपने अनुभव बता रहा हूँ यहाँ पर, राइट, कि मैंने कहा कि आपको चुप रहना है, आपको खुद नहीं समझाना है भाई साहब। बोला क्यों नहीं? मैं कहा जो बातें मैंने आपको समझाई, क्या ये सारी बातें आप समझा सकते हो? कहते नहीं समझा सकते। तो जब आपने तीन घंटे की मूवी देखी और मूवी होगी सुपर हिट, अब घर जाओ आप और मूवी समझाने शुरू कर दो, क्या वो सारे सीन दिखा पाओगे? वो सारी फीलिंग दे पाओगे? वो तीन घंटे की चीजें कितनी बता पाओगे आप? तीन से पांच मिनट में आपका टॉपिक खत्म हो जाएगा तीन घंटे वाला, भैया ऐसा हुआ, ऐसा हुआ, ये हुआ, वो बोलते बोलते मूवी खत्म। कहने का मतलब है कि वो मजा नहीं आने वाला है जो तीन घंटे में आया था। तो सेम चीज है कि आप गए, आपको पता ही नहीं अभी, नए नए हो, जोश हो, जोश तो है, होश नहीं है, पता नहीं है, तो सामने वाले को जो मन में आया बोल जाओगे, सामने वाला गलत ले लेगा, बोले कुछ और ही समझा रहा भाई साहब, ये तो गलत चीज है, ये तो करनी नहीं चाहिए, तो नेगेटिव होगा। तो मैंने कहा कि आपने नहीं समझाना है, आप पहले सुनिए, सुनिए, समझिए, देखिए कि हम क्या कहते हैं, जो हम कह रहे हैं इसमें से आपको मोटा मोटा आइडिया लग जाएगा, और फिर जब आप करना शुरू करोगे तो धीरे धीरे आपको भी ऐसी आएगा जैसे हमें आ रहा है। तो लोग समझदार हैं, लोगों ने समझा, लोग ऐसे करने लगे, लोगों ने मुझे मिलाना शुरू किया, मैंने लोगों को मिलना शुरू किया। तो दोस्तों हम करते चले गए, करते चले गए, करते चले गए। लेकिन खास बात यही है कि एक अनार सौ बीमार, राइट। जब समझाने वाला एक हो और डिमांड चल रही हो, भाई साहब यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, तो मेरी रेल बना रखी थी लोगों ने। आप समझते हो रेल बनाना है ना, मतलब मेरे को खींच के रखा हुआ था, भाई साहब आपने मेरे को टाइम दिया तो यहाँ आ जाओ, उसने टाइम दिया। तो जब हमें महसूस हुआ कि जब तक लोग डुप्लीकेट नहीं होंगे, जब तक लोग हमारे जैसे नहीं बनेंगे, तब तक हमें आज़ादी नहीं मिलने वाली, फ्री नहीं मिलने वाली, पैसिव इनकम नहीं आने वाला। करेंगे तो मिलेगा, नहीं करेंगे नहीं मिलेगा। तो इसीलिए सिस्टम की जरूरत कि लोग डुप्लीकेशन करें। लेकिन लोगों को मैंने कहा कि जब तक आपके रिजल्ट नहीं आते ना, तब तक लोग जल्दी जल्दी हजम नहीं करते। वो बोलते हैं इतना शाने तो हम भी हैं, नहीं सुनते हैं। लेकिन जब रिजल्ट आते हैं तो चीज़ें बदलती हैं। तो मैंने इनिशियल डेज की बात की आप लोगों से, जो स्थिति से आप भी गुजर रहे होंगे, कि स्टार्टिंग दौर में हम जब जाते हैं लोग हमारे पर डिपेंड होते हैं और हमें लगता है का कईयों के साथ ये समस्या आती है कि काश मेरा अपलाइन होता, पाल साहब आपके जैसा अपलाइन हमारा तो है नहीं, हम तो आज भी मरे और कल भी मरे, है ना। ऐसा नहीं है। मैं आपको बताना चाहूंगा, मैं उस जगह पे लेके आ रहा हूं जो आपकी समस्या की जड़ हो सकती है शायद आज, कि लोग ऐसा कहते थे कि सर काश हर जगह आप होते हमारे साथ, हर जगह आप होते तो हमारा बिजनेस और मल्टीप्लाई। मैंने तीन साल के अंदर, पहले तीन साल के अंदर टियांस को दस करोड़ रुपए का बिजनेस किया, टेन करोड़ रुपीस का बिजनेस दिया मैंने टियांस सिर्फ तीन साल में। अभी आपको हो गया छह महीने हो गए होंगे, साल हो गए, दो साल तीन साल हो गए, आप अपना हिसाब लगा लो आपने कितना बिजनेस दिया टियांस। आप समझ जाना, आपको पता लग जाएगा ये उन्नीस साल का जलवा नहीं है, ये तो शुरुआत से जलवे में चला है प्रोग्राम, राइट। शुरू के दो चार छह महीने ऐसे थे, स्ट्रगल वाले थे, उसके बाद तो हमने जो है बैटिंग करनी शुरू कर दी थी। और जो है हम मोटी मोटी बातें बताते हैं, जिसने उसको फील कर लिया, समझ लिया, करना शुरू कर दिया, उसकी जिंदगी का बेड़ा पार होना ही होना है। वो मैंने पहले कहा है, एक साल आप दिल से, ईमानदारी से, शिद्दत से, जुनून के साथ, ईमानदारी से काम करिए, सिंसियरिटी के साथ काम करिए, फिर देखिए चमत्कार क्यों नहीं होता जिंदगी में। आप कहाँ रहते हैं? आप जंगल में रहते हैं, आप मंगल में रहते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप किसी को जानते हो या नहीं जानते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। आप स्टूडेंट हो या आप हाउस वाइफ हो या आप रिटायर्ड पर्सन हो, बुजुर्ग हो, जवान हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। मेरी टीम में ऐसे ऐसे लोग हैं, अभी अगर मैं बात करूं कि जिनकी उम्र साठ साल से ऊपर भी है, उन्होंने भी टियांसी से कम से कम, ज्यादा नहीं मैं बोलता हूँ, चार से पांच करोड़ रुपए तो कमा लिए होंगे। सोचिए आप, पिछले छह साल के अंदर ना ना करते भी चार करोड़ रुपए भी कमा लिए होंगे तो कम होते हैं क्या चार करोड़ रुपया उस आदमी ने जिसकी उम्र साठ साल से ऊपर है। तो वो मेरा अपना एक्सपीरियंस है। और मेरे साथ में वो बच्चे भी हैं जो लाख लाख दो दो लाख रुपए महीना आज कमा रहे हैं, जिस उम्र में बच्चे जो है अपने माँ बाप से पैसे मांगते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि मामला ऐसा नहीं है, मामला तो सबके लिए है, लेकिन वही वाली बात है, जिसने बहाने मारने उसके लिए कुछ नहीं है, जिसने बहाना ना मार के करना है उसके लिए बहुत कुछ है। अब मैं आ गया किस पे, मंत्र पे। कौन सा मंत्र था मेरा? एक महामंत्र था, मैं बोलता था चुप रहना है, चुप चुप। ये चुप रहना बड़ा मुश्किल काम है, चुप रहना है। तो लोग बोलते हैं अगर चुप रहेंगे तो फिर धंधा कैसे होगा पाल जी? मैंने बोला टेंशन मत लो, अगर मंत्र मैं दे रहा हूं तो इलाज भी तो मैं ही दूंगा। मैं कहा चुप रहना है, आपने किसी को नहीं समझाना है। बोला फिर? मैं कहा मैं समझाऊंगा, मैं आऊंगा। मैं जहां दिन में चार मीटिंग कर सकता था, पांच मीटिंग कर सकता था, मैं दस दस मीटिंग भी करता था दिल्ली एनसीआर में। मेरी एक टांग गुड़गांव में होती थी तो दूसरी टांग दिल्ली में, तीसरी टांग नोएडा में, चौथी टांग फरीदाबाद में। आप सोचिए। और जब स्कूटर को चलाता था मैं तो स्कूटर नहीं होता था, हवाई जहाज होता था वो, क्योंकि यहाँ खत्म अगला शुरू, वहां खत्म अगला शुरू, राइट। इसको बोलते हैं मेहनत। दोस्तों मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूं कि मैंने कहा कि मैं आ रहा हूं, आप चिंता मत करो, आपने नहीं समझाना, मैं ही समझाऊंगा जो भी समझाऊंगा। और लोगों ने बोला डन डन सर डन, और यही हुआ दोस्तों। लोगों ने मुझे मिलाना शुरू किया, मैंने टकाटक एंट्री निकलनी शुरू हुई, joining joining joining, business business business. और मैंने जैसे कहा पहले तीन साल में इतिहास हिंदुस्तान में हमने बनाया। और फिर अब मैं यहाँ पे आपको केस स्टडी ये बताना चाहता हूँ साथ में कि यहाँ हुआ क्या। अब जो मैंने, जो मेरी प्लानिंग थी या जो हमारी प्लानिंग होती है, जो प्लानिंग होनी चाहिए उसके तहत मेरा ये मकसद था कि जब मैं लोगों को बताऊंगा, लोगों की मदद करूंगा, लोगों के घर में पैसे आएंगे, और तो इतने दिन में लोग, भाई मैं आपका काम करके दे रहा हूँ, आपके नीचे ज्वाइनिंग भी दे रहा हूँ, आपको घर में पैसे भी आ रहे हैं, आपका क्या फर्ज बनता है इतने दिनों में आप जल्दी जल्दी सीखो कि पाल जी करते क्या है, जल्दी जल्दी सीखो और फिर खुद करना शुरू कर दो, राइट। लेकिन अगर ऐसा हो गया कि लोगों को आपने जब सपोर्ट किया तो लोग अपंग हो गए। आप समझते हैं अपंग होना, वो डिपेंड हो गए। उनको लगता है पाल जी ना अपनी बातों में फंस गए। मुझे बोलते थे आपने बोला था चुप रहना, अरे मैंने थोड़ी बोला जिंदगी भर चुप रहना है, मैं यही तो बोला था कुछ दिन चुप रहो, जब रिजल्ट आ जाएंगे तो आप भी ऐसे बोलना जैसे मैं बोलता हूँ, क्योंकि मेरे पास रिजल्ट आ गए थे। जब रिजल्ट आते हैं तो बोलना आसान होता है। आज वनीता राज के रिजल्ट हैं, आज तनु राज के रिजल्ट हैं, आज योगराज जी के रिजल्ट हैं, वासुदेव जी के रिजल्ट हैं, अमरीश पंचाल जी के रिजल्ट हैं, सुशील चिकारा जी के रिजल्ट हैं, शेखर जी के रिजल्ट हैं, मुकेश शर्मा जी, मुकेश चौहान जी, है ना, पूर्वा बोगरा जी, वनीता राज जी। ये जो लीडर हैं हमारे बीच में, इनके पास रिजल्ट हैं। तो मैं उस टाइम कहता था लोगों ने क्या किया, मैं इसलिए कहता हूं कि ऐसी कैजुअलिटी होती है, लोग जानबूझ के, ऐसा नहीं है लोगों को पता नहीं होता है, लोगों ने एक रुपया नहीं कमाना था, एंट्री तो दो लोग दे देते हमारे को, लेकिन वो कमाते एक रुपया भी नहीं जिंदगी में, लेकिन उनके भी जेब में हमने पैसे कमवा दिए, क्योंकि हमें पैसे चाहिए थे, हमें काम करना था। लेकिन जिन्होंने ये कहा ना, और मैं आपको बताना चाहूंगा ये रूल है, ज्यादातर लोग जो होंगे अपने आप को बहुत शाणे समझेंगे, अरे अब तो हमारे नीचे भी जोड़ दिया पाल जी ने, वो पहला काम पाल जी ने कर दिया जोड़ने का। वो जो जुड़े हुए लोग उनको क्या बोलते थे, मैं तो बिजी हूं, मेरे पास तो टाइम नहीं है, और ज्यादा कोई बातचीत हो जाए तो बोले कि हमने थोड़ी जोड़ा था आपको, आपको तो पाल जी ने जोड़ा था, पाल साहब से बात करो। तो बंदा बोलता है सर जिंदगी में काम नहीं करूंगा। मैं क्या हो गया कि आपने उसके नीचे डाल दिया मुझे, आप आए थे समझाने के लिए, या तो आप आ जाओ या उसको भेजो, ठीक है जी, नहीं तो हम काम छोड़ देंगे। अब जो बीच वाले लोग थे उनको क्या लगा कि हम तो मदारी है, डमरू बजाएंगे, इधर पाल डांस करेगा, उधर पब्लिक डांस करेगी। देखिए मैंने बताया ना, अप लाइन है तो डाउन लाइन तो बहुत पैदा हो सकती है, लेकिन गलती से अगर आप डाउन लाइन पर डिपेंड हो ना, ये तो डाउन लाइन जुड़ गई, अब तो बल्ले बल्ले, और आपने डाउन लाइन के साथ बदतमीजी करनी शुरू कर दी और आपने बड़े शानापंथी दिखा दी, तो आपकी बैंड बजनी बजनी है जिंदगी में। ये मेरा अनुभव बताता है, मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ एक्सपीरियंस एडवांस में। अगर ये तो खुश नसीबी है कि अगर आपके नीचे कोई जुड़े हुए लोग मिल गए हैं, जोड़ दिए गए हैं, जो भी वजह रही हो, अरे भाई साहब भगवान का शुक्र मनाओ, उनकी मदद करो, हेल्प करो, उनके साथ काम करो।
जरूरी नहीं है, मतलब आपने देखा ना कईयों के कंसीव नहीं हो पाता है, बेबी नहीं होता है, बच्चे नहीं होते हैं, वो बच्चों को अडॉप्ट करते हैं। जब अडॉप्ट किए बच्चे को वो ऐसे प्यार देते हैं जैसा अगर वो अपने आप जन्म देते तो भी। भाई अडॉप्ट क्यों किया? भाई अडॉप्ट इसीलिए तो किया था ना कि बच्चा मानने के लिए, बच्चा समझने के लिए। तो यही वाली बात है कि अगर आपके नीचे लोग जुड़ गए हैं, जरूरी नहीं वो डायरेक्ट आपके साथ जुड़े हुए हों, डायरेक्ट आपने जोड़े हों, किसी ने भी। ये इतिहास का एक्सपीरियंस है मेरा। मैं आज डेप्थ में लोगों को टच करता हूँ, मैं डेप्थ में लोगों के साथ काम करने की सोचता हूँ। मैं, मुझे पता है क्योंकि मैंने हर दौर को देखा है जिंदगी में। और जो बीच वाले होते हैं ना कईयों कलाकार शाणे, वो ये बोल देंगे अरे पाल जी को क्या जरूरत है इनके साथ बात करने की, काम करने की, इनको मरने दो, है ना। मतलब अरे वो जिएंगे तो फायदा तुम्हारा, मर गए तो ना तुम्हारा फायदा ना मेरा फायदा। और मैं उन तुम्हारा सोचूं ना सोचूं, मैं अपने फायदे के चक्कर में तो काम कर रहा हूँ, और मेरे चक्कर में आपका फायदा हो रहा है तो दिक्कत क्या है। लेकिन दिक्कत यह है कहते खाएंगे नहीं, खाने भी नहीं देंगे, खाएंगे नहीं बिखेर देंगे, रायता फेर देंगे, है ना। आपने देखा होगा लोगों को ऐसे रायता फेर। मैं लोगों का मतलब यह है कि आप भी हो सकते हो, आप अपने आप से पूछिए कहीं आप तो नहीं उनमें से एक हो। अगर आप नहीं हो तो अच्छी बात है, अगर हो तो आज ही ठीक कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। जिंदगी ऐसी चलती है, हम गलतियां करते हैं लेकिन उन गलतियों से सीखते हैं, और वो गलतियां जब दोबारा नहीं करते हैं तो हम समझदार हो जाते हैं, और फिर हम कामयाब हो जाते हैं और लोग बोलते हैं बड़े समझदार हैं। भाई साहब गलतियां कर करके समझदार बने थे थोड़ी, राइट। तो आपको एग्जाम्पल दिया मैंने, क्या बोला मैंने उनको, चुप रहना। चुप रहने के क्या फायदे हुए? दवा दब business, sale sale, business business business. क्यों? पाल साहब आ रहे हैं, पाल जी आ रहे हैं, पाल साहब आ रहे हैं, पाल जी आ रहे हैं, पाल जी पाल जी पाल जी पाल जी, है ना। लोग बोले सर हम तो आपको देख के पैसे दे रहे हैं, हम तो आपको प-, प-, चढ़ावा चढ़ा रहे हैं। जैसे प्रसाद नहीं चढ़ाते लोग, जैसे जो चढ़ाते हैं लोग, क्या बोलते हैं उसको, मतलब ऐसे पैसे देते थे, बस सर कोई दिक्कत नहीं है, अब समझ आए ना आए, लोग बोलते हैं पैसे पकड़ो सर, हमारी ज्वाइनिंग कराओ फटाफट। सोचिए आप, this is called aura, this is called, ये एक माहौल होता है, जब मोमेंटम होता है, माहौल होता है, जब लोग एडिफाई करते हैं आपको। लेकिन गड़बड़ कब होती है दोस्तों, जब उन्हीं लोगों में कुछ गलत लोग, है ना, सुना है ना आपने कि एक मछली, एक गंदी मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है, एक सड़ा हुआ सेब पूरा टोकरा सेब का साथ देता है, ऐसा होता है कि नहीं होता है? तो मैं कहता हूँ मेरी जिंदगी पिछले 19 साल में बहुत सारे अप और डाउन के साथ रही, बहुत लोगों के साथ बहुत सारे खेल हुए, लेकिन हमने क्या बोला, हम तो टिके रहेंगे, हम तो लगे रहेंगे, क्योंकि हमें अब, अब हमको फसल उगानी आती है। किसान के बच्चे हैं ना, तो इतने सालों से फसल पैदा की है, तो आज हमें ये पता है कि हमें नई फसल लगानी है तो हमें सोचना नहीं पड़ता है, हमें पता है हम फसल फिर खड़ी कर देंगे भाई साहब, कोई दिक्कत थोड़ी है। अब मैं आ रहा हूं दोस्तों आज के स्पेशल पॉइंट पर जो मेरे लिए आपको बताना जरूरी है। और ये चुप रहना मंत्र उस दौर में काम इसलिए करता था, उस दौर में जबरदस्त हिट हुआ, और आज तक हम जहाँ पहुँचे हैं उसका बहुत बड़ा रोल है। कहते ना, जब हवाई जहाज़ टेक ऑफ़ करता है ना, स्टार्टिंग में अगर ढंग का स्पीड होगी तो टेक ऑफ़ बढ़िया हो जाती है। तो स्टार्टिंग में जो झटका मारा हमने, बढ़िया वाला, हम टेक ऑफ़ करके आसमान में उड़ने लगे। उसके बाद आप आंधी आए, तूफ़ान आए, सुनामी आई, जो मर्ज़ी आई, लेकिन आज भी हम आसमान में ज़बरदस्त तरीके से अपनी फ़्लाइट को ले जा रहे हैं आगे की तरफ़। मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, आज आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर जो सेशन होता है, आप सिर्फ़ इतना काम कर लो कि आप लोगों को गेस्ट बना के लाओ, उनको सिर्फ़ एक ही बात बोलो, चुप रहना है। क्या बोलना है आपको? कि चुप रहना है, तुम्हें कुछ नहीं समझाना है। जो भी समझाएँगे पाल सर समझा रहे हैं। शाम को आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर पाल सर समझाएँगे, पाल साहब, पाल सर, पाल जी, जो मर्ज़ी बोलो आप, राइट। लेकिन लगाना पड़ेगा जी जनाब, जो भी बोलो। अगर आपने एडिफाई किया प्रॉपर तरीके से, प्रॉपर तरीके से आपने पिक्चराइजेशन की जो है जेन्युइन, तो सामने वाला बोलेगा सारे काम धंधे सुन के मैं तो यही सुनूँगा पहले, है क्या चक्कर ये। और जब उसको कहानी समझ आ गया, उसको भी आपने समझा दिया, चुप रहना है, बताना नहीं है किसी को, समझाना नहीं है, क्योंकि समझाने का काम हमारा है, बताने का काम हमारा है, आपका काम है सिर्फ़ मिलाने का। आप अपना काम सौ प्रतिशत करो। हम अपना काम सौ प्रतिशत यहाँ कर रहे हैं दो साल से। मैं दो साल से इसमें जूम मीटिंग में ओपीपी कर रहा हूँ, चाहे बीस गेस्ट हैं, चाहे दस गेस्ट हैं, चाहे पचास गेस्ट हैं, मुझे नहीं पता कितने गेस्ट हैं, और ना मैंने कभी पता करने की कोशिश की, क्योंकि एक ऐसा फार्मूला जिस फार्मूले को यूज करके मैंने फ़िज़िकल काम किया है, फ़िज़िकल गारंटी दी थी, मैं हूं ना, मैं आ रहा हूं भाई साहब, मैं प्लान दूँगा, मैं आठ मीटिंग करूँगा, मैं दस मीटिंग करूँगा, मैं रात को बारह बजे, एक बजे, दो बजे तक भी मीटिंग करूँगा, लेकिन मैं करूँगा। मुझे पता था मैं करूँगा, काम होगा। और सबको कहा था कि अगर आपने डुप्लीकेट कर लिया तो मेरे से अगर आप बन गए तो आपका भी बेड़ा पार ऐसे होगा जैसे मेरा हो गया। तो सेम चीज, अगर आप चाहते हो कि आपका भी बेड़ा पार ऐसे हो तो दोस्तों आपको भी हमारी तरह करना पड़ेगा। लेकिन फ़िलहाल के लिए आपका बहुत अच्छा बेड़ा पार हो सकता है इतना ही करने से। सिर्फ़ लोगों को लाइए, लोगों को बैठाइए, लोगों को मिलाइए। जो नजदीक है, अगर आपके 10 20 50 किलोमीटर की दूरी है, कोई गेस्ट है, उसके घर जाइए, उसके साथ बैठिए शाम को आठ बज के पैंतालीस मिनट पे, और उनको बोलिए आप भी देखो, मैं भी देख रहा हूँ, हम बैठ के पूरा प्रोग्राम सुनते हैं। अगर बात समझ आ गई, आपका दिल आ गया, तो आप मेरे साथ जुड़ना, मिलकर काम करेंगे। और दिल नहीं आया कोई दिक्कत नहीं है, चाय पानी पियेंगे, टाटा बाय बाय, जय राम जी। आप समझ गए? अगर आप इस इस जुनून के साथ जहाँ जा सकते हो, मैं लोगों को बोलता था, लोगों लोग बोलते थे कि सर गेस्ट बोल रहा मैं आऊँगा, मैंने बोला कोई गेस्ट नहीं आएगा भाई साहब, आपका गेस्ट गुस्ट नहीं आएगा, ध्यान रखना, मेरा एक्सपीरियंस है। मैं कहा फिर क्या करना है? मैं कहा गेस्ट के घर जाना, वहां से उनको गाड़ी में, स्कूटर में, बाइक में, जिसमें भी बिठा के आप यहाँ लेके आना जहाँ मैं आ रहा हूँ। क्योंकि मैं एक जगह जाता था तो चार जगह के लोग, जो अलग अलग जगह से लोग एक जगह इकट्ठे होते थे, तो जिसके पास मैं इकट्ठा रहा हूँ वहां तो कोई दिक्कत नहीं है। इवन ऐसा होता था जिसके घर में मैं गया उसका गेस्ट मान लो दो किलोमीटर दूर है, वो बोलता मेरा गेस्ट आ रहा है, मैं कहा नहीं आएगा। और तुमने अपने घर में पार्टी भी रखी है, प्रोग्राम भी रखा है, पता चला शादी आपके घर में है, दूल्हे राजा नहीं आए तो क्या होगा? मैं कहा जाओ पकड़ो, मैं कहा जाके उनको, जाओ उनके घर जाओ, उनके घर से उनको बिठा के अपनी गाड़ी में यहाँ लाओगे तो आदमी आपके पास आएगा। क्योंकि टीम की जरूरत हमें भी है, चाहे हम उनके भले के लिए कर रहे हैं, लेकिन हमें भी तो जरूरत है ना टीम बनाने के लिए। तो हम गए, वो गए, उन्होंने उठा के लाया, अपने पास गेस्ट को बुला, बुलाया और बिठा दिया। ऐसे सबको फॉर्मूला दिया कि सबने अपने गेस्ट को बुला के वहां लाना है, मतलब उठा के लाना। Hundred percent guest picked up turn up, लिख लीजिए, hundred percent guest picked up turn up. जिसके बाद चले गए, जिसके बाद बैठ गए, गाड़ी में बैठा के ले आए तो आ गया, सौ प्रतिशत गेस्ट आएगा। लेकिन जिसको फोन किया वो बोला मैं आऊंगा, मैं आऊंगा, बस आने वाला हूं, मैं निकलने वाला हूं, अचानक ही उसकी फोन की बैटरी खत्म हो जाएगी। फिर वो चार दिन बाद फोन की बैटरी चार्ज होके मिलेगी और फिर वो बोलेगा मेरी तो बैटरी खत्म हो गई थी। तो आप बोलोगे चार दिन तक बैटरी डाउन थी क्या? आप समझ रहे हो बात को? चार दिन का मतलब है कि चार दिन तक फोन ही नहीं उठाएगा, फिर उसके बाद बैटरी तो चार्ज करेगा वो, बैटरी तो डिस्चार्ज हुई नहीं थी भाई साहब, है ना। तो आप मेरी बात समझ रहे हैं कि अगर आप बहुत आगे जाना चाहते हैं, जल्दी जाना चाहते हैं, तो स्पीड आपको बढ़ानी है, राइट। लोगों को नहीं बढ़ानी है। अभी लोगों को समझ जब आएगा तब बढ़ाएंगे ना, अभी आपको समझ आएगा तो आप बढ़ाइए। हम चाह रहे हैं कि लोग समझें, अरे लोग बाद में समझेंगे, जैसे आपको आज समझ आ रहा है वैसे उनको भी आएगा कल को, लेकिन पहले उम्मीद ना करें। तो आज का जो टॉपिक है हमारा, रियल ऑब्जेक्शन और नकली ऑब्जेक्शन, राइट। और आपने कैसे जवाब देना है, कैसे सवाल करना है, क्या बोलना है, कैसे उनके साथ लगना है। लगना पड़ेगा लोगों के साथ अगर आपको अमीर होना है, सक्सेसफुल होना है, कामयाब होना है। अगर आप चाहते हो पूरे हिंदुस्तान में बिजनेस फैलाना, आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर आप हिंदुस्तान के किसी भी कोने से, अगर दस बीस पचास हजार पचास किलोमीटर के दूर के लोग रहते हैं, उनकी मजबूरी आप, उनकी मजबूरी आप हर जगह नहीं जा पाओगे। उनको क्या करना है, आपने उनसे बात करो, उनको क्वालिफाई कराओ, उनको बताइए। जो अगर आपको मैंने ये, ये बताया आपको इनविटेशन कैसे देना है। अगर आपका नॉन आदमी है जिसको आप जानते हो अच्छे तरीके से, उसको तो स्ट्रेट फॉरवर्ड बताना है। क्या बताना है? कंपनी का नाम नहीं बताना है, प्रोडक्ट का नाम नहीं बताना है, बिजनेस नहीं बताना है, कुछ नहीं बताना है। क्या बताना है? आप क्या किस लिए फोन उठाया है? इनवाइट करने के लिए। इनवाइट का मतलब क्या होता है? बुलाने के लिए फोन किया है, समझाने के लिए नहीं किया है। आपने बुला <coughs> सॉरी, आपने बुलाया, क्या बोला आपने?
आपने हाल खबर पूछा F O R M family के बारे में ऑक्यूपेशन के बारे में रिक्रिएशन के बारे में मनी के बारे में, इधर उधर से बातें की और उसने बोला, भाई साहब मरे पड़े हैं, स्थिति ठीक नहीं है, पैसे की दिक्कत है, पैसे चाहिए। आपने बोला, बहुत मौज हो रही है, काय की मौज हो रही है, ज़िंदगी परेशान चल रही है, कौन सी गाड़ी ले रहे हो, कौन सी गाड़ी पुरानी नहीं है, पुरानी गाड़ी नहीं चल रही ढंग से। आप किसी ना किसी तरीके से उनसे पता करिए कि वो आज की डेट में उनको मनी की कितनी ज़रूरत है। जब उनके अंदर ज़रूरत पैदा करोगे, जब लोहा गर्म होगा, फिर आप उनको इनविटेशन दीजिए कि आज शाम को एक ऐसे शख्स मैं आपको मिलाऊँगा जिनके साथ हमारी मुलाकात हुई है और आज मुझे ऐसी फीलिंग आ रही है कि बहुत जल्दी ज़बरदस्त कुछ होने वाला है ज़िंदगी में। और मैं चाहता हूँ आपको, मैं दिल से चाहता हूँ, एक बार आप देखो, सुनो, समझो मेरे कहने से। आप ये बताएँ, अगर ये कहें हक के साथ किसी को कहते हैं ना, मेरे कहने से सामने वाला मना कर सकता है ज़िंदगी में आपको, कभी नहीं कर सकता है। लेकिन आपके अंदर वो फीलिंग होनी चाहिए, इतने मन से, इतने दिल से उतनी पूजा करनी पड़ेगी तियांस की, IDNET system की, तब बेड़ा पार होगा। खाली हवाबाजी से नहीं होने वाला, राइट। तो जब आप ऐसा करके बात करते हैं, आपका गेस्ट मीटिंग में आएगा या नहीं आएगा? एक हजार परसेंट आएगा, बता दिया। आप सोचिए। अब ये बताइए, आपने, आपको किसी अपने ने, हमने ये तो नहीं बोला ना आपको कि एक ही आदमी को बुलाना, दो को ही बुलाना, अरे पचास को बुला लो आप। मेरे पैनल की कैपेसिटी एक हजार लोगों की है और पहले दिन से ले रखा मैंने, ये नहीं है। और 20 जुलाई 2020 को मैंने एक हजार लोग इकट्ठे किए थे इस पैनल पे और दो घंटे तक एक आदमी बाहर नहीं निकला था। सोचिए आप, 20 जुलाई 2020 की बात है, जब पेंडेमिक आया था, पेंडेमिक आने के सिर्फ चार महीने बाद एक हजार लोगों को टच कराना और वो दो घंटे तक हिले ना, यह है IDNET की पावर। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, और अभी तक हिंदुस्तान में किसी भी पैनल में ऐसा नहीं हुआ जहां पर एक हजार लोग नॉन स्टॉप बैठे। पहले तो टच ही नहीं किया, और टच भी टच ही नहीं किया, नंबर वन। और ये तो बहुत बड़ी बात है कि दो घंटे तक लोग हिल नहीं रहे थे। तो इतिहास ऐसे ही बनते हैं दोस्तों, कोई वजह होती है, कोई कारण होते हैं कभी कभी, लेकिन आपके नाम ठप्पा लगना होता है जीवन में और बोलते हैं आपने इतिहास रच दिया, राइट। लेकिन आपने, आपके कर्म होते हैं जो इतिहास रचते हैं। तो मैं जो बता रहा हूँ आपको कि आपने कैसे इन्वाइट किया, आपने स्ट्रेट फॉरवर्ड किया, क्योंकि आप जानते हो, पहचानते हो, सब कुछ करते हो। अगर आप किसी को जानते नहीं हो, उसको भी इन्वाइट करना है। No company, no product, no plan, nothing. क्यों फोन उठाया आपने? बुलाने के लिए। कैसे बुलाओगे आपको पता होना चाहिए थोड़ा बहुत, और नहीं पता है तो आप सामने वाले से पूछिए ना।
क्या आप ओपन माइंडेड हैं? वो बोलेगा हाँ क्या मतलब ओपन माइंडेड? ओपन माइंड खुले विचार, अगर मैं कोई बात कहूँ तो आप क्या सुनेंगे? बोला हाँ भाई साहब क्यों नहीं सुनूँगा, फोन तो उठा ही लिया, बता भी दे अब क्या बोलना चाहता है। तो मैं ये बोलना चाहता हूँ आपको कि अगर पैसे कमाने का कोई आपको मौका मिले बिना अपने काम धंधे को डिस्टर्ब किए हुए, तो ऐसे मौके को आप देखना चाहेंगे? आपने सिर्फ देखने की बात की, आपने ये नहीं बोला कि पैसे लगाने हैं, पैसे देने हैं। बंदा बोलता देखने में मेरा जा क्या रहा है, क्या पता मेरे मतलब की चीज हो। और आप वो कुछ भी बोल सकता है आपको, अच्छा ये एमएलएम तो नहीं है, नेटवर्क मार्केटिंग तो नहीं है, ये कुछ और तो नहीं है, ये है, कुछ भी पूछे आपने बोलना है कि सर मेरे कहने से, सिर्फ मेरे एक बार कहने से, मेरी, मेरे, आप मेरे कहने से सिर्फ एक बार आप देख लीजिए, बस एक बार मेरे कहने से देख लीजिए कौन आदमी है ये, ये अजनबी है। अब हक कैसे जता रहे हो आप? अपनापन। यहाँ पता चलता है अपने लोगों से भी मिलते हैं, प्रोफेशनल बन जाते हैं, है ना। अरे प्रोफेशनल को कोई आदमी पसंद नहीं करता है, प्रोफेशनल को तब पसंद करते हैं लोग जब लोग आपसे जुड़ जाते हैं। जुड़ने के बाद प्रोफेशनलिज्म का आपका पावर दिखती है। प्रोफेशनलिज्म इसमें ये क्या है, जब आपने किसी को बोल दिया, उसको लग रहा है यार ये तो इतने हक के साथ बोल रहा है मेरे को, यकीन करिएगा आप, उसको अच्छा लगता है कि कोई भाई यहाँ तो सगे सगे नहीं कर रहे हैं अपनापन, और एक अजनबी आपको अपनापन दिखा रहा है। आपने देखा कुछ लोग अजनबी के बीच को, अजनबियों के साथ में भी एक सेकंड में दोस्ती कर लेते हैं, और कईयों लोग अपने रिश्तेदार के साथ भी दोस्ती नहीं कर पाते हैं, दोस्त तो दोस्त रहा, है ना। तो कहने का मतलब क्या है कि आपने इनविटेशन देना है, आपको बुलाना है, that's it. This is called invitation. आठ बजकर पैंतालीस मिनट का टाइम, आठ बजकर पैंतालीस मिनट के बाद यहाँ पर कोई वीडियो चले, कोई फिल्म चले, कोई शब्द निकले, वो करोड़ों रुपए के हैं, करोड़ों रुपए के, ध्यान रखिएगा। यहाँ कोई फालतू फंड की वीडियो नहीं चलाई जाती कि अपने शौक पूरे करने हैं। अगर मुझे शौक पूरे करने हो तो मेरे पास में सारी सुविधाएं ईश्वर की कृपा से, तो मैं दिन के 24 घंटे में जब मन करे तब शौक पूरे कर सकता हूँ। मुझे आपको दिखा के अपने शौक पूरे नहीं करने हैं। कईयों को गलतफहमी होती है, पाल साहब ना वो वीडियो चला देते हैं शुरू में कुछ देर के लिए, अरे टाइम पास करने के लिए नहीं है वो। आपको मालूम होगा जब साढ़े आठ बजे का टाइम था तब भी वीडियो चलती थी, आज पौने नौ का टाइम है तब भी। क्यों? जो भी नया इंसान पहली बार आया ना, उसके लिए सब कुछ नया है। आपके लिए लग सकता है कि बहुत पुराना है, बहुत बार देख लिया। अरे एक आदमी भी इस पैनल में आया है कोई नया, ना जाने वो कितना बड़ा डायमंड है हमारे लिए, क्योंकि हमें भरोसा है डायमंड तो मिलेंगे, डायमंड तो मिलेंगे। आपको भरोसा है डायमंड तो मिलेंगे। तो दोस्तों नए नए गेस्ट को लेके आइए इस पैनल में। इस पैनल की सबसे बड़ी वजह है आपका बिजनेस आपके घर से, ना सिर्फ आपके इलाके में, आपके राज्य में, आपके राज्य के हर जिले में, हमारे देश के हर राज्य के हर जिले में आपका बिजनेस पहुंचे। आपका, मैं आपकी बात कर रहा हूं पर्टिकुलर, आपका बिजनेस अभी कहाँ है? क्या आप चाहते हो कि आपका बिजनेस जिस स्टेट में आप रहते हो उस स्टेट के हर डिस्ट्रिक्ट में आपका बिजनेस हो? क्या आप चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि आपका बिजनेस हर राज्य में चला जाए? क्या आप चाहते हैं कि आपका बिजनेस ITNINTERNATIONAL हो? तो दोस्तों ये आपको एफर्मेशन देनी होगी, ये बिलीव करना पड़ेगा, ये एक्सपेक्ट करना पड़ेगा, ऐसी उम्मीद रखनी पड़ेगी अपने आप से, भगवान से कि ऐसा होगा हमारे साथ एक दिन। और यकीन करना तभी होगा ये। अगर आपको विश्वास नहीं है, यकीन करना कभी नहीं होगा आपके साथ। पता क्यों? कि आपको यकीन ही नहीं। आप सोचे कुछ होगा तो मैं यकीन करूं, भाई साहब नहीं, यकीन वो कहता है पहले यकीन करो बाद में होगा। पहले मुर्गी आई थी या अंडा आया था? अब आप बताना खुद ही, मुर्गी आई थी पहले दुनिया में या अंडा आया था पहले? है आपके पास इसका जवाब? कोई जवाब नहीं है, ऐसा सवाल ही है। बड़े बड़े धुरंधर जो है ना आज तक फेल हुए हैं इसमें। तो सेम चीज है, पहले यकीन करना पड़ेगा फिर रिजल्ट आएंगे। मैं एक ही चीज कहना चाहूंगा आपको कि अपने गेस्ट की तादाद बढ़ाइए, हर रोज आपके घर में पैसे की बरसात होगी। पहल आपको करनी होगी, हर रोज शाम को अपने गेस्ट के साथ आइए। अगर आप अपने गेस्ट के साथ आते हैं तो यकीन करना आप पूरे हिंदुस्तान में छा जाएंगे, आने वाले टाइम में पूरी दुनिया में जाएगा आपका बिजनेस। क्योंकि मैं हूं ना, मैं ये कह सकता हूं मैं हूं ना। आज डिजिटल प्लेटफॉर्म की वजह से मेरी वो समस्या जो 20 साल पहले थी, 15 साल पहले थी, वो समस्या खत्म कर दी भगवान ने। भगवान ने बोला बेटा चिंता मत कर, तेरी नीयत ऐसी है, तेरे को मैं ऐसी टेक्नोलॉजी दे दूंगा जिंदगी में सबके पास पहुंच जा तू। ईश्वर ने जो कृपा की है मेरी जिंदगी में, एंड टाइम में जब पैंडेमिक में सब कुछ खत्म दिख रहा था, अंधेरा था, एकदम लाइट जल गई जूम वेबिनार के नाम से। और मुझे याद है मैंने नॉन स्टॉप 2 साल तक जो मीटिंगें की हैं, I am so much confident. अभी बहुत कुछ ऐसा हो रहा है धरातल में इंटरनली, आपके साथ पता ही नहीं है, बहुत सारी चीजें ऐसी हैं हम लोग अंदर अंदर कर रहे हैं जो धीरे धीरे आपको पता लगने लगेंगी। लेकिन ऐसा ना हो ना जब आपको पता चले लेट हो जाए।
इसीलिए मैं कहता हूँ दोस्तों, हर रोज अपने गेस्ट के साथ आइए और अपनी टीम को मजबूत करिए। पता होना चाहिए, यहाँ लोगों को ये पता होता था अगर सुबह सात बजे मीटिंग है और हमें, हमने बोला सात बजे शुरू होगी मीटिंग, तो लोगों को ये पता होता था कि छह बजकर चालीस मिनट पे आपका गेस्ट कहाँ पर खड़ा है इस टाइम, छह बजकर बीस मिनट पे कहाँ पे गेस्ट खड़ा है। और गेस्ट को क्लियर कट ये होता था, एक मिनट भी लेट हो गया अलाउड नहीं किया जाएगा, एक मिनट भी लेट हो गया। गार्ड को ये नहीं बोल सकते कि गेट खुला रखना, गार्ड ने गेट बंद कर दिया तो बंद कर दिया। मान लो आपके चार कदम दूर हो, गार्ड सामने गेट बंद कर रहा है, वो बंद नहीं, बंद ही करेगा। आप बोलो मैं तो सौ किलोमीटर से आया हूँ भाई साहब, बोला सौ क्या एक हजार किलोमीटर से भी आया होगा ना, तो अब मीटिंग में नहीं जा सकता है, इंतजार करना पड़ेगा, जब अगली मीटिंग शुरू होगी तब घुस सकते हो। अब मान लो एक ही मीटिंग है तो दोबारा कब होगी, दोबारा कल मीटिंग होगी, कल आना। ये है कॉन्फिडेंस। कभी कभी छोड़ने का भी आपका दिल होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए, आपको ये नहीं होना चाहिए ये चला गया, छोड़ गया, ये जबरदस्ती। दोस्तों मैं बता रहा हूँ आपको, अपना मन में ये रख लीजिए कि 140 करोड़ लोगों के देश में लोगों की कमी नहीं है, जिनको हेल्थ भी चाहिए, वेल्थ भी चाहिए, प्रॉस्पेरिटी चाहिए, हैप्पीनेस चाहिए। हमें अपने आप पर विश्वास करना है, हमें सिस्टम पे विश्वास करना है। आपके साथ लोग अपने भी जुड़ेंगे, अपने नहीं जुड़े तो बेगाने जुड़ेंगे, और ना जाने कौन कौन जुड़ेंगे ये आपको भी पता नहीं। आज के लिए इतना ही। इस पैनल को यहाँ विराम देते हुए, और जैसे कि आज का टॉपिक था रियल ऑब्जेक्शन, नकली ऑब्जेक्शन, आपने अपने आप ही फाइंड आउट किया होगा। बहुत लंबा टॉपिक है, बहुत बड़ा टॉपिक है, बहुत सारे एग्जाम्पल है। मैंने कहा महीने भी कम पड़ जाएंगे, इतनी सारी बातें हैं। लेकिन जब इस पैनल में रहेंगे आप, आए दिन कभी ना कभी कोई ना कोई चर्चा होती रहेगी, आपके पास बहुत रिच एक्सपीरियंस हो जाएगा। समझदार वो नहीं है जो खुद ठोकर खा के सीखे, समझदार वो इंसान होता है जो दूसरे के ठोकर को सीख जाए, वहां से अपनी जिंदगी में एक्सपीरियंस ले ले। तो आज के लिए इतना ही, और फाइनली मैं thank you कहूँगा आपका, सभी लीडर्स का, जो इस प्रोग्राम में, इस पैनल में हमारे साथ कंधे से कंधे मिलाकर आगे बढ़ रहे हैं, अटूट विश्वास के साथ, अटूट श्रद्धा के साथ, जो सबमिशन, जो बिलीव, जो यूनिटी इस समय हमारे लीडर्स में है, यकीन करिएगा ये पहली बार हो रहा है हिंदुस्तान में कि इतने अच्छे तरीके से हम आगे बढ़ने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं, एक्शन ले रहे हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी इस कैटेगरी में आने के लिए प्रयासरत हों। जल्दी से जल्दी आप भी सीनियर कोर लीडर की टीम में आइए, आपका तहे दिल से स्वागत है। अभी आप देख सकते हैं कि सिल्वर लॉयन बनकर इस पोजीशन को हासिल किया जा सकता है। टियांस के और IDNET system के प्रोटोकॉल को फॉलो करते हुए, एथिकल लीडर बनते हुए, जेन्युइन लीडर के साथ आगे आप काम करते हैं तो हम यहाँ पर आपके हमेशा इंतज़ार में होंगे कि आप आएंगे और मिलकर हम सब लोग एक दूसरे का सहयोग करेंगे। जितने ज़्यादा हाथ उतना ज़्यादा कामयाबी। तो बहुत, मैंने कहा Twenty twenty hundred city hundred gold lion, two thousand thirty one thousand city ten thousand gold lions. बहुत बड़ा जाइजेंटिक मिशन है और मुझे मालूम है ये सब कुछ पॉसिबल है क्योंकि इच्छा शक्ति होनी चाहिए। आज देखिए दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच चुकी है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। आज के लिए इतना ही। Once again thank you to God, thank you to chairman Lee Jin sir, thank you to our family, thank you to all business partners, Tiens family, all those people जिनकी वजह से आज हम लोग लाइफ में हर तरीके से बढ़ रहे हैं, आगे ग्रोथ ले रहे हैं, उन सब का तहे दिल से शुक्रिया। और मेरी दुआएं आप सभी के लिए कि आप सभी भी इसी तरीके से कामयाब हों, इससे भी कई गुना बड़ी कामयाबी जल्दी आप हासिल करें। I will wish you all the best. See you all at the top of the world, top of Tiens business. Better Tiens, better life. I love Tiens. I love IDNet system. I am a diamond. We all are diamond. Go gold lion, everyone soon. Love you all. God bless you. Thank you very much.